नमस्कार, मैं पण्डित राम दूबे आप सबका स्वागत करता हूँ। विवाह के मास के बारे में मैं आप सबको बताने जा रहा हूँ कि किन मास में विवाह करना चाहिए और किन में नहीं। मिथुन, कुंभ, मकर, वृश्चिक, वृष, मेष इन राशियों के सूर्य में विवाह शुभ होता है। मिथुन का सूर्य आषाढ़ शुक्ल दस तक शुभ है। वृश्चिक के सूर्य होने पर कार्तिक में, मेष का सूर्य में होने से चैत में, मकर का सूर्य होने पर पौष में विवाह शुभ होता है। विवाह मुहूर्त और नक्षत्र के विषय में जानते हैं। नक्षत्र तीनों उत्तरा, रोहिणी, मृगशिरा, मघा, मूल, अनुराधा, हस्त व स्वाति। लग्न कन्या, तुला और मिथुन। मास फाल्गुन, माघ, मार्गशीर्ष, आषाढ़, ज्येष्ठ और वैशाख। दिन भौमवार तथा शनिवार को छोड़कर शेष शुभ दिन है। तिथि रिक्तिका तथा अमावस्या को छोड़कर विवाह शुभ होता है। नौ ताराओं के नाम। जन्म नक्षत्र से दिन नक्षत्र तक संख्या गिनकर नौ का भाग देने से शेष एक जन्म, दूसरा संपत, तीसरा विपत, चौथा क्षेम, पांचवा प्रत्यरी, छठा साधक, सातवां वध, आठवां मैत्र, नौवां अतिमैत्र। ये नौ ताराओं के नाम हैं। दुष्ट तारा का दान। वध में स्वर्ण तथा तिल, विपत में गुड़, जन्म में शाक तथा प्रत्यरी में नमक का दान करना चाहिए। प्रत्येक तारा की तीन आवृत्ति होती है। पहली आवृत्ति में विपत का प्रथम, प्रत्यरी का चतुर्थ, वध का तृतीय चरण शुभ होता है, बाकी सब अशुभ। तीसरी आवृत्ति में सभी ताराएं शुभ होती हैं। तो यह तारा और मास के विषय में मैं आप सबको जानकारी मुहैया कराया हूँ। आशा करूँगा।